क्या विराट चाहते थे धोनी से सफेद गेन की कप्तानी किताब से हुआ बड़ा खुलासा पूर्व भारते कप्तान और स्टार बलेबाज विराट कोहली हमेशा से ही भारते पूर्व कप्तान महेंदर सिंग धोनी के सबसे बड़े प्रशनसक रहे हैं चाहें फिर वो कोई इंटर्वियू हो या फिर सोशल मीडिया पर धोनी की पारी देखने के बाद उनकी तारीफ करना विराट कोहली वो शक्स रहे हैं जो हमेशा सबसे पहले आगे बढ़कर धोनी की तारीफ करने से पीछे नहीं हटते हैं लेकिन आर श्रीधर जो की पूर्व भारतिय फील्डिंग कोच रह चुके हैं उनकी किताब कोचिंग बियॉर्ड माइडेज विद इंडियन क्रिकेट टीम में एक ऐसा खुलासा हुआ है जिसे जानने के बाद आप सभी को बड़ी हरानी होगी आपको बता दे आर श्रीधर की इस किताब में पहले भी कई खुलासे धोनी को लेकर हो चुके हैं और अब एक और बड़ा खुलासा विराट और धोनी को लेकर हुआ है श्रीधर की इस किताब में एक खुलासा हुआ है जिसमें ये बात जाहिर की गई है कि विराट कोहली साल 2016 में MS धोनी से वाइड बॉल की कप्तानी चाहते थे जी हाँ साल 2014 में MS धोनी ने खुद विराट कोहली को रेड बॉल क्रिकिट में कप्तान बनाया और अपने टेस्ट करियर का अंत किया लेकिन विराट कोहुली लाल गेन से खेले जाने वाली क्रिकिट में कप्तान से संतुष्ट नहीं थे उन्हें 2016 में सफेद गेन से खेले जाने वाली क्रिकिट में टीम इंडिया का कप्तान बनना था इस बारे में उन्हें रविशास्त्री ने उस दौर में काफी समझाया कि धोनी आपको खुद ही कप्तानी दे देंगे इस बारे में जिक्र करते हुए श्रिधर की किताब में लिखा है कि रविशास्त्री ने विराट कोहली को बुला कर कहा कि देखो आपको टेस्ट क्रिकेट में महिंदर सिंग धोनी ने कप्तानी दी है उस फैसले का सम्मान करना चाहिए और सफेद गेन क्रिकेट टीम की कप्तानी के लिए सही समय का इंतजार करना चाहिए शास्त्री ने ये भी कहा कि अगर आप उनका सम्मान नहीं करेंगे तो कल जब आप कप्तान बनेंगे तो आपका भी कोई सम्मान नहीं करेगा रविशास्त्री ने कहा कि कप्तानी के पीछे मत भागो ये खुद तुमारे पास आएगी और वही हुआ साल 2017 में महेंदर सिंग धोनी से विराट कोहली को टीम इंडिया का कप्तान बनाया गया क्योंकि साल 2017 के शुरुआत में MS धोनी ने कप्तानी पद से इस्तीफा दे दिया लेकिन शुरुदर की इस किताब से ये बात तैह हो गई है कि विराट कोहली साल 2016 में भारतिय टीम का सफेद गेन से कप्तान बनने के लिए काफी उत्साहित दिखाई दे रही थे अब इस बात में कितने सच्चाई है ये तो विराट कोहली बहुत अच्छे से जानते हैं लेकिन लगातार MS धुनी की रिटार्मेंट हो या फिर कप्तानी सभी का खुलासा शृधर अपनी किताब में एके करके करते जा रही हैं जो काफी जादा चौकाने वाला है आपका इस बारे में क्या खयाल है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए अभी हमारे चैनल वन इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए